किसी भारतीय बल्लेबाज ने नहीं जीती है दो बार ओरेंज कैप। डेविड वार्नर ने सबसे ज़्यादा बार किया है यह कारनामा। इंडियन प्रीमियर लीग IPL की चौदहवीं सीजन का आगाज 9 अप्रैल से होना है। अभी तक खेले गए तेरह सीजन में कोई भी भारतीय बल्लेबाज एक से ज़्यादा बार ओरेंज कैप पर कब्जा नहीं जमा पाया है। ओवरऑल बात करें तो डेविड वार्नर इकलौते ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने तीन बार ओरेंज कैप अपने नाम की है, जबकि क्रिस गेल दो बार यह कारनामा कर चुके हैं। महज चार ऐसे भारतीय बल्लेबाज हैं जिन्होंने ओरेंज कैप जीती है। क्रिस गेल इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने बैक टू बैक दो ओरेंज कैप अपने नाम की है। चलिए एक नज़र डालते हैं कि अभी तक किस साल में किस खिलाड़ी ने किस टीम की ओर से खेलते हुए ओरेंज कैप अपने नाम की है। आईपीएल में एक सीजन में सबसे ज़्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड विराट कोहली के नाम दर्ज है, जिन्होंने 2016 में नौ सौ तिहत्तर रन ठोके थे। सबसे पहले ओरेंज कैप सजी थी ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज शॉन मार्श के सिर पर, जिन्होंने 2008 में किंग इलेवन पंजाब की ओर से खेलते हुए 670 रन बनाए थे। ओरेंज कैप जीतने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर थे, जिन्होंने 2010 में मुंबई इंडियंस की ओर से 618 रन ठोके थे। अगर टीमों की बात करें तो सनराइजर्स हैदराबाद के बल्लेबाज के सिर पर सबसे ज़्यादा बार ओरेंज कैप सजी है। चार बार सनराइजर्स हैदराबाद बल्लेबाज ने ओरेंज कैप जीती है, जबकि दूसरे नंबर पर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु है, जिसके बल्लेबाज तीन बार यह कारनामा कर चुके हैं। चेन्नई सुपर किंग और किंग इलेवन पंजाब की ओर से दो दो उनके बल्लेबाज ओरेंज कैप जीत चुके हैं।